तो भाई क्या आप लोगों का भी ब्रेकअप हो गया है? अगर हाँ तो दोस्तों आप लोगों को भी कई बार ऐसा होता होगा कि आपके बॉयफ्रेंड या उसकी गर्लफ्रेंड या फिर कोई बंदा बंदी किसी ने भी आपको snap भेजी होती है आफ्टर ब्रेकअप या आफ्टर लड़ाई, और आपका देखने का मन कर रहा होता है पर कई बार आप देख नहीं पाते। और कई बार दोस्तों आप देख भी लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको कई बार तरीकों में बताया कि कैसे आपको देखना है, पर तब भी आप लोगों का मन ये करता है कि आप उसको screenshot ले लो। तो फॉर एग्जांपल दोस्तों मैं यहाँ पे एक snap दिखाता हूँ, देखिए आप ये snap है। अब मुझे इसका मन है अगर मैं इसको screenshot लेना चाहूँ तो कैसे लूँगा, राइट। अगर मैं इसको screenshot लूँगा तो सबके पास नोटिफिकेशन चली जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास बहुत सारी, जैसे गर्वित बंसल की खोलते हैं, तो अगर मैंने यहाँ पे screenshot लिया ऐसे करके, एक बार आपको रिप्ले करके दिखा देते हैं। और दोस्तों मैंने यहाँ पे अगर screenshot लिया तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है वो चली जाएगी कि you took a screenshot and you replayed a snap, right. तो दोस्तों अब इसको कैसे हटाएं, मतलब अ, हटाएं तो क्या, अब ये screenshot आ गया है, इस screenshot नाम की नोटिफिकेशन से कैसे बचें, उसका सॉल्यूशन मेरे पास है और बहुत ही लाजवाब है। तो अगर आपको भी चैनल पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक ज़रूर करना। तो दोस्तों इसको करने के लिए बड़ा सिंपल सा तरीका है, वो मैं आपको बता देता हूँ। अब ये जो ट्रिक है मैं किसी और कॉन्टैक्ट पे करूँगा बिकॉज यहाँ पे तो screenshot चला ही गया है। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास दो snap हैं और दोस्तों मैं आपको अभी screenshot लेके दिखाऊंगा और किसी को पता भी नहीं लगेगा कि हमने किसी snap का screenshot लिया है। तो उसका तरीका दोस्तों इस प्रकार है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के अंदर मोबाइल डेटा, वाईफाई नाम की सारी बीमारियों को बंद कर देना है। और दोस्तों उसको बंद करने के बाद आपको क्या करना है, आपको खोलना है अपने फ़ोन के अंदर अपनी इसको, और दोस्तों इसको लेने के बाद ऐसे screenshot ले लेंगे हम लोग। दोस्तों screenshot लेने के बाद आप लोग देख सकते हैं हमारा screenshot हो गया है, हमने इसको बैक कर दिया। दोस्तों यहाँ पे अभी लिखा हुआ आ गया you took a screenshot, पर रुकिए दोस्तों, इसी को तो बचाना है। इसको बचाने का दोस्तों बड़ा सिंपल सा तरीका है, वो मैं नेक्स्ट स्टेप में आपको बताता हूँ। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और video को लाइक नहीं किया, जरूर कर दो, क्योंकि ये जो स्टेप्स है सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है। और दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, आपको जाना है दोस्तों रिसेंट मेमोरीज में, वहां पे जाकर दोस्तों आपको क्लिक करना है अपने Snapchat अकाउंट पे। दोस्तों आपको बेसिकली ऐप इन्फो को खोलना है, तो आपके फ़ोन में जैसे भी खुलता है ऐप इन्फो उसको आप खोल लीजिए। फॉर एग्जांपल मेरे में ऐसे करके खुलेगा ऐप इन्फो, और दोस्तों यहाँ पे जाके या तो आप क्लियर डेटा कर दीजिए या मैं कहूँगा कि आप यहाँ पे इसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। दोस्तों अनइंस्टॉल करने से फ़ायदा बस ये है कि 100% सेफ है। वैसे आप क्लियर डेटा क्लियर कैशे भी कर देंगे तो भी आपका काम चल जाएगा, उसके बाद फोर्स स्टॉप करके भी काम चल जाएगा। पर दोस्तों मैं यहाँ पे नहीं चाहता कि आपके साथ कोई भी मजाक हो जाए, और दोस्तों उस मजाक को बचाने के लिए हम लोग खोलते हैं वापस प्ले स्टोर, और दोस्तों अब हम लोग वापस अपना इंटरनेट ऑन कर लेते हैं, वाईफाई ऑन कर लेते हैं, और दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे Snapchat को डाउनलोड कर लेते हैं। तो Snapchat को डाउनलोड करने के लिए, अरे भाई इंटरनेट आ जा, अगर अभी तक इंटरनेट आपका भी नहीं आया है भाई तो यहाँ पे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
यहाँ पे दोस्तों हम लोग snapchat को क्लिक कर लेते हैं और इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देते हैं। जब तक दोस्तों इंस्टॉल हो रहा है तब तक उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक कर दिया होगा, क्योंकि दोस्तों लाइक करने के बाद ही तो सारे राज खुलेंगे कि क्या हम लोग कर पाए, क्या हम लोग एक्चुअली screenshot नाम की नोटिफिकेशन को बचा पाए। अगर आप भी बचाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि किसका screenshot आप लोग ले रहे हो। मतलब ये जानना बहुत इंटरेस्टिंग होगा काफ़ी लोगों के लिए, क्योंकि जनरली सबके साथ सेम ही स्टोरी होती है, पर हर एक आदमी बताता नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे हो गया हमारे पास snapchat इंस्टॉल, और दोस्तों snapchat इंस्टॉल होने के बाद ताड़ा मैं फटाफट से लॉगिन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। दोस्तों याद रहे, मैंने snapchat को ये भी बना रखा है कि snap को ओपन करने के बाद सामने वाले को ना पता है कि पता लगे कि आपने snap ओपन कर ली है। ऐसी ट्रिक भी मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, अगर आप लोग वो देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं, क्योंकि अगर आपको screenshot लेना है तो ऑब्वियसली आप ये नहीं चाहेंगे कि सामने वाले को पता लगे कि आपने उनकी snap देखी भी है, क्योंकि कोई ना कोई लड़ाई होगी होगी ना। तो कोई बात नहीं, लड़ाइयाँ चलती रहती हैं, पर मेरी जो ट्रिक्स हैं वो आपके लिए स्पेशली इसलिए बनाई जाती हैं ताकि आप इसका भरपूर फ़ायदा उठा सकें अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे हो गया है हमारा इंस्टॉल, और दोस्तों ये कुछ कर रहा है सिक्योरिटी चेक जो कि बिल्कुल बेकार होते हैं। अगर आपको भी ऐसा ही लगता है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। दोस्तों यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं फटाफट से लॉगिन, और लॉगिन करने के लिए हमने अलाउ करा, और दोस्तों ये कुछ और आ गया है। दोस्तों हमारा हो गया है यहाँ पे लॉगिन, और दोस्तों लॉगिन होने के बाद हम लोग यहाँ पे एक्सेस दे देते हैं सारे, फटाफटाफट ले ले भाई। और यहाँ पे हमने दोस्तों सारे एक्सेस दे दिए हैं। और दोस्तों अभी देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं, ये देखिए अभी भी ये ऐसी आ रही थी, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो screenshot नाम की नोटिफिकेशन थी वो यहाँ पे अभी नहीं आ रही है, और सेम टू सेम हमारा यहाँ पे रिप्ले का भी कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो दोस्तों क्लियर कट है कि हम लोगों ने screenshot लिया और सामने वाले को पता भी नहीं लगा। अगर आपको भी ऐसे ही करना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।